हेलो एवरीवन, मैं हूँ RUCHI और DoitwithRuchi में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ व्रत वाली साबूदाना की खिचड़ी। तो आइए फिर देखते हैं कैसे बनती है। खिचड़ी बनाने के लिए मैंने आधा कप साबूदाना लिया था और आधा कप से कम पानी डालकर इसको 5 से 6 घंटे के लिए भिगो दिया था। आप इसको ओवरनाइट भी भिगो सकते हैं। उसके बाद ऐसे उंगली से मसल के चेक कर लेंगे, साबूदाना हमारा मैश हो रहा है, इसका मतलब कि साबूदाना हमारा फूल चुका है अच्छे से। अब हम एक पैन रख देंगे, उसमें हमने 2 टेबलस्पून घी डाल दिया है। इसमें आधी छोटी चम्मच जीरा डाल देंगे। 2 हरी मिर्च हैं, इनको हमने बारीक कट कर लिया था। चौथाई छोटी चम्मच काली मिर्च का पाउडर, आप इसको स्किप भी कर सकते हैं, अगर आपको इसका टेस्ट पसंद नहीं है तो आप ना डालें काली मिर्च का पाउडर। और बस इसको थोड़ा सा चला देंगे। अब मैंने यहाँ पर 2 आलू लिए थे उबले हुए, इनको मैंने पीसेस में कट कर लिया है। ये आलू डाल देंगे, इनको अच्छी तरीके से मिला देंगे। अगर आप ये व्रत के लिए नहीं बना रहे हैं तो आप इसमें और भी मसाले डाल सकते हैं, जैसे लाल मिर्च है, धनिया पाउडर, खटाई पाउडर, गरम मसाला। लेकिन मैं यहाँ ये व्रत के लिए बना रही हूँ, इसलिए मैंने ज़्यादा कुछ मसाले नहीं डाले हैं, बिल्कुल सिंपल सी ही बना रही हूँ। बस अपना आप साबूदाना हम डाल के मिला देंगे और इसको 2 मिनट के लिए ढक के छोड़ देंगे। गैस का फ्लेम लो कर देंगे। हो चुके हैं। अब इसको एक बार खोल के चेक कर लेते हैं। इसको बस थोड़ा सा चला देंगे। अब हम इसमें अपना नमक ऐड करेंगे। मैं सेंधा नमक डाल रही हूँ। अगर आप इसको व्रत के लिए नहीं बना रहे हैं तो आप सादा नमक डाल दें। इसको 1 मिनट के लिए ढक के फिर से छोड़ देंगे। एक बार फिर से इसको चला देंगे। और अब हम मूंगफली के दाने इसमें ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पर आधा कप मूंगफली के दाने रोस्टेड लिए थे। पहले मैंने इनको भून लिया था कढ़ाई में और इनके छिक्कल हटा दिए थे। बस इसको मूंगफली के दाने हम इसमें डाल देंगे, मिला देंगे और इसको 1 मिनट के लिए ढक के छोड़ देंगे। इसको कम से कम 5 से 6 मिनट तक पकाना है इसी तरीके से। इसको एक बार चला देंगे। इसका कलर चेंज हो जाएगा, जैसे ये बन जाएगी बिल्कुल ट्रांसपेरेंट हो जाएगी। इसको हम फिंगर से एक बार चेक कर लेंगे, इसका दाना मैश हो रहा है, इसका मतलब है कि ये बिल्कुल बन चुकी है, तैयार है। गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और धनिया पत्ते से इसको गार्निश कर देंगे। खिली खिली साबूदाना की खिचड़ी हमारी बनकर तैयार है। आप इसको ज़रूर एक बार ट्राई करें। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें।